Hello students, good morning. बच्चों, आज आपको पढ़ना है chapter thirteen time. Okay, today's your topic is take the correct time. तो आज आप लोगों को करना क्या है बच्चों, दी गई क्लॉक में टाइम देखना है और जो दो टाइम दिए हुए हैं, ठीक है, यहाँ पर टू टाइम्स दिए हैं जिनमें एक रॉन्ग है एंड एक राइट है, तो जो करेक्ट आंसर है उसको टिक करेंगे। बच्चों, आप लोगों को, आप लोग तो क्लास फोर्थ में हैं और सभी बच्चों को टाइम देखना और पढ़ना आता है, यस। तो अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आप ये देखिए, जब भी मिनट हैंड में ट्वेल्व है, मिनट हैंड ट्वेल्व पर होती है तो बच्चों ओ क्लॉक। इसी प्रकार से यदि मिनट हैंड थ्री पर है तो क्या पढ़ते हैं, क्वार्टर पास्ट। एंड सिक्स पर मिनट हैंड पहुंचती है तो क्या टाइम हो जाता है, हाफ पास्ट। और इसी प्रकार नाइन पर जब मिनट हैंड पहुंचती है तो हम उसको पढ़ते हैं क्वार्टर टू। और आज आपको देखना है कि दिए गए टाइम को आप सही रीड करते हैं या नहीं। जैसे यहाँ पर आर हैंड किस पर है, टू एंड थ्री के मिडिल में, जबकि minute hand at nine, minute hand nine पर है एंड आर हैंड किस पर है, टू एंड थ्री के मिडिल में। तो इस कंडीशन में अब आप बताइए, forty five minute to thirty, sorry forty five minute to three या क्वार्टर टू थ्री। बच्चों अगर यहाँ पर forty five minute past three होता, पास्ट टू होता, forty five minute past two, तो यहाँ पर आपका सही होता। और या फिर ये जो क्वार्टर टू थ्री है ना, यानी तीन बजने में अभी फिफ्टीन मिनट बाकी हैं, तो क्या आंसर है, यानी इसको आप टू फोर्टी फाइव पढ़ सकते हैं या फिर क्वार्टर टू थ्री पढ़ सकते हैं। ओके, क्योंकि अभी आपके पास फिफ्टीन मिनट हैं थ्री बजने में। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर सेकेंड में देखिए बच्चों, मिनट हैंड फोर पर है एंड आर हैंड कहाँ पर है, टेन पर। स्मॉल हैंड को ही आर हैंड बोलते हैं ना, यस। तो आर हैंड कहाँ पर है, टेन पर and minute hand at four, तो फोर पर है मिनट हैंड, इट मीन्स कितने मिनट हो गए बच्चों, हाँ वन मिनट पहले, यानी नाइनटीन मिनट। ओके, तो जब फोर पर होती है तो ट्वेंटी मिनट, थ्री पर फिफ्टीन मिनट, फाइव पर ट्वेंटी फाइव मिनट। अभी भी कई बच्चे ऐसे हैं जिन्हें अभी टाइम देखना नहीं आता है, तो वो क्या करेंगे, उनको फाइव का टेबल लर्न होना चाहिए बच्चों। हम्म, अब यहाँ पर फोर से एक मिनट पहले, इट मीन्स कितने मिनट हो गए, नाइनटीन मिनट पास्ट टेन या नाइनटीन मिनट टू टेन बच्चों, क्योंकि यहाँ पर अभी फोर एग्जैक्टली बज चुके हैं, सॉरी यहाँ पर फोर मिनट अभी फोर पर थोड़ा सा पहले है, इसलिए अब मिनट हैंड कितनी कही जाएगी, nineteen minute and ten past, यानी इतने मिनट पूरे हो चुके हैं। तो दस बज के नाइनटीन मिनट, यानी इसको कहेंगे नाइनटीन मिनट पास्ट टेन। क्या पढ़ना है बच्चों, नाइनटीन मिनट पास्ट टेन, क्योंकि जो टाइम हो चुका होता है बच्चों वो पास्ट में जाता है और जो होने वाला होता है उसको टू कहते हैं। ओके, अच्छा, अब इसी प्रकार से यहाँ पर दिया हुआ है बच्चों, सिक्स पर है minute hand and twelve and one के बीच में आर हैंड। तो जो बच्चों ये याद रहे, जब मिनट हैंड सिक्स पर होगी तो आर हैंड किन्हीं दो नंबर्स के बीच में ही होगी, जैसे वन टू के बीच में आर हैंड है और मिनट हैंड किस पर है, सिक्स पे, तो टाइम होगा आपका हाफ पास्ट ट्वेल्व। इसी प्रकार से अगर वन एंड टू के बीच में आर हैंड है और सिक्स पर मिनट हैंड, तो टाइम होगा हाफ पास्ट वन। इसी प्रकार टू एंड थ्री के बीच में यदि आर हैंड है और मिनट हैंड सिक्स पर है बच्चों, तो टाइम होगा हाफ पास्ट टू। ओके, या two thirty, one thirty, twelve thirty. Okay, thirty minute कहते हैं, थर्टी मिनट क्या होता है, हाफ पास्ट, क्योंकि टोटल मिनट कितने होते हैं, सिक्सटी मिनट। वन आवर्स में सिक्सटी मिनट होते हैं और वन जब थर्टी मिनट है यानी कि सिक्सटी का हाफ क्या होता है, थर्टी मिनट, तो हम इसको पढ़ते हैं हाफ पास्ट। ओके, यहाँ पर बच्चों क्या टाइम है, हाफ पास्ट ट्वेल्व या thirty minute to twelve, no, half past twelve यानी थर्टी मिनट पास्ट ट्वेल्व। हम इसको ये भी पढ़ सकते थे हाफ पास्ट ट्वेल्व या thirty minute past twelve. Okay, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बी में दिया है जिसमें आपको दी गई क्लॉक्स में हैंड ड्रॉ करने हैं और यहाँ पर टाइम आपको दिखाया गया है two forty nine, three seven and nine twenty. तो बच्चों देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसे फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन के बाद होता है फिफ्टी, फिफ्टी के लिए मिनट हैंड कहाँ पर होनी चाहिए थी, टेन पर, है ना, क्योंकि फाइव टेन जब फिफ्टी, लेकिन एग्जैक्ट आप टेन पर नहीं करेंगे, आप क्या करेंगे वन मिनट पहले, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू में फोर से वन मिनट पहले, तो ऐसे हैंड ड्रॉ कीजिए। एंड जो आर हैंड है उसे आप कहाँ पे ले जाएंगे, टू पर, ठीक है, बल्कि टू से थोड़ा सा और टू एंड थ्री के बीच में हल्का सा लाएंगे, ठीक है। अच्छा, इसी प्रकार से थ्री सेवन है, यानी थ्री पर एग्जैक्ट थ्री पर होगी small hand and big hand होगा आपका फाइव वन पर है ना, वन से आप वन के बाद टू पॉइंट आगे आ जाएंगे तो हो जाएगा सेवन में। नाइन ट्वेंटी, नाइन ट्वेंटी यानी आप जो स्मॉल हैंड होगा वो नाइन से एक मिनट आगे और ट्वेंटी यानी फोर पर एग्जैक्ट होगी। ओके, तो अब आप लोग ड्रा कर लेंगे हैंड इस तरीके से। अब आप ये वर्क तो अपनी नो-, बुक में ही फिल कीजिए, नोटबुक में इसमें करना ही नहीं है। हाँ, सभी बच्चों को टाइम देखना ज़रूर आना चाहिए। ओके, और quarter past, quarter to, half past, इनमें भी आपको समझना चाहिए कि किसे हम क्वार्टर पास्ट कहते हैं और किस टाइम को हम क्वार्टर टू कहते हैं, ठीक है। अंतर दोनों में बच्चों बस इतना है, क्वार्टर टू जो कि अभी इतने मिनट बाकी हैं और क्वार्टर पास्ट जो टाइम बीत चुका है, ठीक है। ओके, तो अब आप वर्क कंप्लीट कीजिए एंड सेंड कीजिए। Bye bye, have a nice.